नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Ranji Trophy मुकाबले में Bihar और Chhattisgarh के बीच patna में खेले जा रहे Match में Bihar की टीम एक बार फिर से काफी दुविधा की स्थिति में है। दरअसल ये बातें इसलिए क्योंकि Chhattisgarh ने Bihar के मुकाबले एक बड़ी लीड हासिल कर ली है और स्थिति है कि दूसरी पारी में भी Bihar की टीम ने शुरुआती विकेट खो दिए हैं। दरअसल आज Match का तीसरा दिन है और Match के तीसरे दिन जब Bihar और Chhattisgarh के इस मुकाबले में Chhattisgarh की टीम ने अपनी पहली पारी में Bihar के ऊपर कुल 221 रनों की बढ़त बना ली तो उसके बाद Chhattisgarh ने अपनी पारी घोषित कर दी। वहीं Bihar की टीम अपनी दूसरी पारी में भी लगातार एक के एक बल्लेबाजों को खोते रही और अब तक तीन बल्लेबाज आउट हो चुके हैं। तो सर अगर हम स्कोर कार्ड पर नजर डालें तो Bihar की टीम ने पहली पारी में कुल 108 रन बनाए थे और इसके मुकाबले Chhattisgarh की टीम ने कुल तीन सौ उनतीस रन बनाए और अपनी पारी घोषित कर दी। इस दौरान Chhattisgarh की ओर से दो बल्लेबाजों ने शतक लगाए। Chhattisgarh के बल्लेबाज ऋषभ तिवारी ने 138 रनों की पारी खेली, जबकि आशुतोष सिंह ने not out 134 run बनाए हैं। इसके अतिरिक्त शशांक सिंह भी 25 रनों पर नाबाद रहे, जबकि एकनाथ करकरे ने 25 रनों की पारी खेली थी। इस तरह Bihar के 108 रन के मुकाबले तीन सौ उनतीस रन बना करके Chhattisgarh ने 221 रनों की बढ़त हासिल कर ली। और उसके बाद आज जब खेल के तीसरे दिन फिर Bihar की टीम बैटिंग करने के लिए उतरी तो अपनी दूसरी पारी में भी Bihar की टीम ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है और पहला विकेट शुरू में ही झटका लगा जब Bihar के सलामी बल्लेबाज वैभव सूर्यवंशी बिना खाता खोले हुए आउट हो गए। उन्होंने सात गेंदों का सामना किया और शून्य के स्कोर पर ही चलते बने। हालांकि उसके बाद समन निगोर ने भी पारी को संभाला और उन्होंने बबलू कुमार के साथ मिलकर के पारी को लगातार आगे बढ़ाया। दोनों बल्लेबाजों ने अर्धशतक लगाए और उसके बाद दोनों साठ और बावन रन की पारी खेल करके आउट हो गए। और इस तरीके से तीन विकेट गिरने के साथ ही Bihar का स्कोर एक बार फिर से जो तीन सौ इक्कीस रनों की पारी की लीड ले रखी है Chhattisgarh ने, उसके मुकाबले एक बड़े अंतर से अभी Bihar की टीम पिछड़ी हुई है। और इसके बाद अभी आज तीसरे दिन का खेल जब खत्म होगा तो उसके बाद फाइनल स्कोर आएगा कि Bihar की टीम कुल कितने रनों से पीछे रहती है। लेकिन इन सब के बीच कल जब Match का अंतिम दिन रहेगा तो उस दिन यह महत्वपूर्ण होगा कि Bihar की टीम अपनी दूसरी पारी में कुल कितने रन बना पाती है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि Chhattisgarh की टीम पहले ही 221 रनों की बढ़त ले चुकी है और अगर यह बढ़त Bihar की टीम पार करने में सफल हो जाती है तो उस स्थिति में Chhattisgarh को दूसरी पारी में जीत हासिल करने के लिए एक निर्धारित लक्ष्य मिलेगा। और अगर ऐसा नहीं हुआ और Bihar की पूरी टीम 221 रनों के पहले ही सिमट जाती है तो उस स्थिति में Bihar के लिए मुश्किलें बढ़ेंगी और Bihar की टीम पर फिर हार का खतरा मंडरा सकता है। तब अब देखना महत्वपूर्ण होगा कि जो Bihar के शेष बचे हुए बल्लेबाज हैं वह आज के मुकाबले में अब कैसा खेल पाते हैं और जो अब कुछ घंटों का खेल शेष है, यानी कि आज के खेल के बाद जब कल पूरे दिन के खेल रहेगा तो उस दौरान Bihar की टीम कैसा प्रदर्शन करती है, क्योंकि इसके पहले Bihar ने जब अपना पहला मैच मुंबई के साथ patna के ही मोइनुल हक स्टेडियम में खेला था, तब उस मैच में भी Bihar की टीम को हार का सामना करना पड़ा था। और एक बार फिर से जब यह दूसरा मैच Chhattisgarh के साथ हो रहा है तो इस मैच में भी Bihar की टीम का लचर प्रदर्शन लगातार जारी रहा और Chhattisgarh की टीम ने पहले टॉस जीतने के बाद पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया था और अपने इस निर्णय को सही साबित करते हुए Bihar की टीम को बेहद मामूली रनों पर ही समेटने में सफल रही और उसके बाद Chhattisgarh के बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ उनतीस रनों की पारी खेल दी। तो अब आगे मैच में क्या-क्या स्कोर आते हैं और Bihar की टीम इस पूरे मुकाबले में अब Chhattisgarh के सामने कहां तक टिक पाती है, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। फिलहाल आपको यह बताकर छोड़े जा रहे हैं कि आज के इस मैच में Chhattisgarh के मुकाबले Bihar की टीम दो सौ इक्कीस रनों से पहली पारी में पिछड़ गई है।